कभी-कभी User Play Store पर कुछ दिक्कतों का सामना करते हैं, जिनमें से एक है Download Pending का Error Message. कई बार जब User Play Store से एप डाउनलोड करने पर, Users को बार-बार Downloading Pending Error का Message नजर आता है. कई users को पता भी नहीं होता है कि इसे कैसे ठीक किया जाएं. अगर आप भी उन users में शामिल हैं, जो downloading pending error से message से परिशान हैं, तो यहां हम आपको इसे ठीक करने के तरीके बता रहे हैं आईए जानते हैं इनके बारे में तरीका एक, Google Play Store पर जाए और यहां उपर profile icon पर टेप है, इसके बाद settings में जाए जहां general में जाए और account preferences पर टेप है यहां scroll down करके clear device search history पर टेप करें और clear history पर टेप करें, इसके बाद clear wish list पर टेप करें और clear पर टेप कर दीजिए इसके बाद back आ जाए यहां network preferences में जाए और app download पर reference पर टेप करें और over onion network को select करें, इसके बाद auto update apps पर टेप करें और don't auto update apps पर टेप करें, इसके बाद आपकी app download pending error fix हो जाएगा अगर नहीं होता है, तो steps 2 को follow करें सबसे पहले settings में जाए, यहां scroll down करके apps पर टेप करें, इसके बाद manage apps पर टेप करें, यहां scroll down करके google play store पर टेप करें, और निचे clear data पर टेप करें, और clear all data पर टेप करके इसके clear कर दे, इससे आपकी play store पर downloading pending error fix हो जाएगा, अगर वीडियो अच्छा तो like करें, comment करें और channel को subscribe कर लें